आप इस टूल को यूज़ करो ये फ्री मेरे हैं और ये सारा डेटा एसमरेश का ही दे रहे है ठीक है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें और मैं हैपी न्यू यूएर इमिजिस पर काम कर रहा हूं लेकिन उसमें मुझे ट्रैफिक नहीं मिर रही मैं बहुत ही इसमें परश सकते हैं कि जिनको कॉंपटिशन ही नहीं हो और हम आप इसली गूगल में रेंक हैं और और याद रखिए का जितना लोग कॉंपटिशन की वर्ड्स आपके पास आएंगे जितनी अच्छे निचिस आपके पास आएंगे उतना जल्दी आपका गूगल एड्संस भी keyword research में भी यूज़ करेंगे और इन टूल में हम देखेंगे कौन से ऐसे paid tools हैं कि जिनको हम free में use कर सकते हैं क्या कोई ऐसा tool है for example smrash है अगर हम smrash pay नहीं कर सकते तो कैसे हम उसके functions या उसके features हम free में use कर सकते हैं और free में हम keyword research करके अच्छे keywords find out कर सकते हैं और अपनी website के लिए detail में plan ready कर सकते हैं तो screen पे चलते हैं तमाम tools को पहले review करते हैं एक दफ़ा check कर लेते हैं कि कौन कौन से tools हैं और उनका क्या क्या purpose है उसके बाद हम finalize करेंगे कौन से tools हमने use करने हैं niche research के लिए keyword research के लिए अपनी SEO के लिए ताके उन tools को हम separate कर लें उनको filter कर लें और in future आने वाले जितनी researches होंगी हम उन tools को उसके यूज़ करेंगे जी फ्रेंस तो चले हम screen पे आगे हैं तो start करने से पहले दो तीन चीज़ें आपके साथ share करनी थी number one पे यह कि जितने भी यह SEO के keyword research tool आपके साथ share कर रहा हूं इसका मकसद यह है कि आपकी totally grip होनी चाहिए इन सब tools पे आप SEO के बंदे हो या blogging के बंदे हो तो आपको पता होना चाहिए यह keyword research tool किस मकसद के लिए होते हैं अगर आपको इस चीज़ का idea नहीं है तो कोई भी आपसे question पूछ सकता है तो आपको अगर पता नहीं होगा तो आप उसका answer नहीं देशो कोई है इसलिए सारे keyword research tools का आपको idea होना चाहिए आपको पता होना चाहिए यह tools blogging में YouTube में SEO में यह चीज़ें काम आती है SEO में जितने keyword research की tools हैं वो सारे इस list में मैंने आपके साथ share कर गी है वो one by one आपके साथ share करूँगा सेकंड नमबर पे आप free में blogging स्टार्ट कर रहे हो लेकिन आपके पास पैसे नहीं investment के लिए तो keyword research tools buy करने के लिए क्या आप free में यह यूज़ कर सकते हो आपको alternative share करूँगा किस तरह आप in paid tools का alternative यूज़ कर सकते हो और अपना काम चिरा सकते हो free में इसके लावाई यह है कि आपको यह भी बताऊंगा कि कौन से tools हैं जो के google adsense की अगर blogging कर रहे हो google adsense की website बना रहे हो blog बना रहे हो तो उसके लिए कौन-कौन से tools best है और कौन-कौन से tools ऐसे best है जो कि affiliate marketing के लिए या lead generation के लिए या local business के लिए या पकसान में कोई e-commerce start कर रहे ह तो उसके लिए कौन सा best है तो start करते हैं one by one सबसे पहले number पे मैं आपके साथ share करूंगा total top 11 keywords tools है जिसमे number one पे आता है ahreff अगर ahreff को थोड़ सा मैं आपको review करके बताऊं तो ahreff basically जो tool है वो like different purpose के लिए है उसमें आप keyword research कर सकते हो competitor analysis कर सकते हो बहुत कुछ कर सकते हो वैसे तो इसकी prices बहुत हाई हैं अगर आप इसनकी prices पे जाओगे तो वह hundred dollar में भी है और उसमे thousand dollar भी है different prices आ जाती है लेकिन अ ahreff की base पे आप ऐसे-ईसे keywords नकाल सकते हो कि जिन पर बहुत कम websites बनी है और आप easily उन जैसी websites बनाके उन keywords पे websites बनाके Google में रेंक कर सकते हो within no time मतलब किसी ने किसी का target हो कि मैंने ऐसी blogging website बनानी है जो कि एक दो मा के अंदर अंदर मैंने उसको rank रहाना है Google में और मैंने traffic गेन करनी है उसके लिए ahreff tool best है क्योंकि ahreff में जब आप keyword add करते हो keyword research करते हो तो वह आपको keywords नकाल के दे देता है जिन में competition बिल्कुल ही zero होता ह या ना होने के ब्रावबर होता है तो आप उन पर काम कर सकते हो लेकिन अब यह paid है तो paid पर हम किस तरह यूज़ करें हमारे पास यह investment नहीं है क्योंकि अगर for example हम इसकी prices पे जाते हैं तो इसकी prices बहुत ही आई है 99 डालर पे भी start हो रहा है 199, 399 और custom फिर यह बड़ी बड़ जाता है इसलिए वह सारे लोग इसको purchase नहीं कर पाते तो इसका alternative यह है कि इसको free में जो इसके वरियंज आप यूज़ करते हैं अब free में में जाता हूं मेरे सामने आगए keyword difficult checker अब यहां पर यह क्या बताएगा क्या यह keyword rank हो सकते है नहीं हो सकता है for example यहां में research करता हूं tik application इस पे लेकिन हमने हार्ड पे इस 55 पे नहीं जाना हमने थोड़ा सा top 10 का analysis करने है उससे हमें idea होगा पहली website है जिसका DR 71 है उसके backlinks 24K है उसका URL भी बहुत strong है इसके लिए वह स्कूद मेंस मतलब कितनी domains से backlink मिला हुआ है अब इन दोनों में difference है total referring domain कितनी है मतलब कितनी website स इसको headline मिले हुए अब 303 गया है ठीक है मितल소년 33,000 बन जातीं है लेकिन हर website से किसी website से इसकोonte reach dot को पाँच मिले हुए है तोटल जो बैक लिक स Col brass को इसको मिले हुए है व를 24 की एंठीक है उप सो कि इन तैंट इनटीस सो में यह तकरीबं 3300 जो वेबचार बंच इसी वेबसाइट से इसको पांच वीदिं मेले यह किसी से 10 उंस से 1 तो तो टोल के गी से 24 कें है ठीक है टोल वेबसाइट इतनी हैं लेकिन हरको सब्सक्राइब बनते हैं वो ठैक्यली वह इतनी ट्रैफिक ले रहे है तो यह हमें कॉंपिटिशन अललिस हो गया पिर नीचे भी हम दूसरी वेबसाइट देख लें, तीसरी वेबसाइट देख लें और उसके बार ये नहीं बता रहा क्योंकि ये paid variant नहीं है, free है that's why वो नहीं बता रहा, लेकिन हमें इससे idea हो गया टॉप 3 में position लेना impossible है हमारे लिए क्योंकि competition बहुत hard है ठीक है, तो ये हो गया हमारे थोड़ सा shortly keyword research या keyword competition analysis कि क्या हम इस पे rank कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं तो इसमें एक और चीज़ है authority भी आ जाती है, for example, आप इस website की authority check करना चाहरे हो कि मैं इस website को derang करना चाहरा हूँ, तो क्या मैं कर सकता हूँ, क्या इसकी authority कम है, ज्यादा है, और detail analysis हम नहीं करने है, तो वो और detail में बता देगा, क्या इसकी domain rating 71, so strong, backlink total इसमें, जो बता रहा है, 333, ठीक है, 3,33, और इसके link domain, जो referring domain वो इतना है अब इसके backlink check करने हो, तो आप top 100 backlinks में चले जाएं, यह backlink checker इसका tool है, यह भी आपको बता देगा, कि backlink किस type के बने हूँ है, कौन कौन से बने हूँ है, तो कहने का मक्सित यह है, हम बड़ा ही detail में review कर सकते हैं, बड़ी बड़ी चीज़ें निकाल सकते हैं, अब यहां आप मुझे backlink बता देगा, कहां कहां से इस website को backlink में ले हूँ है, तो यह free variant जो है, उसका यह फायदा है, लेकिन अगर आप paid purchase करते हैं, तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, आपको keyword analysis बड़ा detail में करने को मिल जाएगा, लेकिन आगे आने वाली वीडियो में हम करेंगे, second number पे जो हमारा tool आ जाता है, वो आ जाता है, smrash, smrash, ठीक है, अब smrash में जाते हैं, या YouTube की वीडियो जो भी है, ठीक है, अब मैंने इसको research किया, तो मेरे सामने इसका आ गया जी, related keywords भी आ गए, और इसका volume भी मेरे सामने, competition भी आ गया, cpc भी आ गया, और updated वगारा सारी चीज़ें, last अपडेटा ये smrash की अपनी है, कि ये tools अपडेट हो रहे हैं, इसमें keywords data यहां सामने आ गया, लेकिन हमने इसमें क्या चीज़ें देखने हैं, हमारा main keyword और उसका intent, ये इसका commercial intent है, हमने अगर blog बनाया है, तो हमारा informational होगा, हम उसको target करेंगे, second number पर ये है, volume उसका देख लें, और competition, जो इसका है very hard है, red है, इसमें too hard, क्योंकि इसमें on page competition भी strong होंगे, that's why इनका competition hard है, for example, इस keyword को में और overview पर आया, अब यहां पर देख लें, इसका volume अमेरिका में इतना है, लेकिन competition difficulty इसका too much hard, बहुत ही hard है, अगर ये होता 10-20 तो हमारे लिए easy होता है, एक new website के लिए, लेकिन ये हम इसको बीटनी कर सकते हैं, तो माम इसमें बता र आने का वो ये है, कि इस tool को use करना आपको आगया, जब आप जल्दी जल्दी में analysis करते हो, किसी keyword research का, तो आपने क्या क्या चीज़े देखनी होती है, keyword put किया, difficulty देखी, volume को आपने इतना value नहीं देनी, क्योंकि sometime ऐसा होता है, 1.9 की है, लेकिन आप reality में देखो, तो इसमें 10 20,000, 50,000 traffic आ रही होती है, तो volume कभी भी एक जैसा नहीं होता, volume की confirmation आपो चाहिए, तो वो आपको अगले tool में confirm होगी, कि इसका volume ज्यादा है, या कम है, वो किसमें होगा, Google Trends में आपको बताऊंगा, कि 100% surety दे देगा, कि वाकि इस keyword पे traffic आ रही है, लोग सर्च कर रहे हैं क नहीं कर रहे हैं, अब next यह है, यहां से बड़े मज़े की चीज़ आपको यह साथ share करूँगा, कि for example, आप कोई keyword put करते हो, जो कि Indonesian keyword है, Indian keyword है, यह किसी भी country का Brazil का keyword है, ठीक है, आपने देखा होगा कि US में उसकी traffic बता रहे हैं कम, लेकिन यहां पे बंगला देश में, या इ example नहीं, यहां लिखा हुए 10,000, और उपर लिखा हुए 1.9, it means, यह keyword ज्यादा सर्च हो रहा है पाकिस्तान में, ना कि America में, US में, ठीक है, तो यह चीज़ें यहां से आपने देखी हैं, कि ज्यादा volume किस country में, अब यहां पे ज्यादा volume इसने बताया हुए है, अमेरिका मे ठीक है, US में, तो इसी तरह आपने देखना है कि किस country में ज्यादा volume फिर उस country को आपने target करना है, ना कि अमेरिका को target करना है, तो volume जहां पे देखा जाएगा, जहां पे ज्यादा वहां पे target करना है, Google Trends का alternative आपके सामने है, SMRX का, यह trend, यह trend बता रहा है, आप है, that's mean की keyword पे स्थर्चिस हो रही है, ठीक है, तो it's mean हम इसको कर सकते हैं, लेकिन हमने यहां पे देखा difficulty बोल ज्यादा है, तो हम इसको नहीं कर सकते हैं, लेकिन यहां पे आजाएं, questions, यह topical map जो आजकाल बड़ी famous हो रही है, semantic SEO, यह topical map बनाना है, topical authority बनाने के लिए, हमने different keywords को adjust कर rise भी करना है, उसको बड़ा explain करना है, डीप्ली, तो सारा semantic SEO में आता है, तो semantic SEO में जो यह questions से related keywords होते हैं, यह बड़े use होते हैं, तो topical map बनाने के लिए, यह सारे चीज़ें उसमें include होती हैं, तो यहां से questions के ideas भी आप उठा सकते हो, लेकिन इसके लावा भी बड़े options हैं उठाने के लिए, लेकिन, smrash paid है, अब हम paid नहीं use कर सकते हैं, हमें को free में चाहिए, smrash का मैं free बड़ा आपको option बताता हूँ, यह है जी, यह, नहीं, आइधिंक, यह बड़ा, थार्ड नमर बड़ा, यह है जी, दी होत के नाम से, अगर हम इसको like open करें, यह keyword है, ठीक है, यह आपको मैं in description में दे दूँगा, अब same, इसी को हम अगर use करें, यहाँ पर कुछ लिख सकते हैं, for example, how, how to, like rank fiber gigs in Pakistan, अपने से keyword में ने अड़ किया, वैसे पाकिस्तान में तो कोई, इस तरह की सर्चिस बहुत काम होते हैं, उसमें बोले, इस phrase से match कोई keyword नहीं है, तो हम इ video downloader, इसको हम search करते हैं, हमार वस data आ गया जी, अब थोड़सा अगर उपर जाएं, आप इसको थोड़सा study करें, यह दिहूद Google Keyword Planner tool powered by smrash, यह जितना data उठा रहा है, smrash से उठा रहा है, इसलिए अगर आप smrash purchase नहीं कर सकते, आप इस tool को use करो, यह free में है, और यह सारा इस सारे चीज़ें बड़ी smartly और बड़ा easily आपके सामने share कर देता है, किवर्ड आपका यह हो गया, उसका volume तकरीबन एक लाग दस थाजार आपके सामने आगया, cpc बड़ा अच्छा है, इसका results, total Google के results होते हैं, यह results जितने कम होंगे, उतना ही competition कम होगा, results जितने word मिल जाता है, जिसका competition कम हो, तो हम उसको like pick कर सकते हैं, उठा सकते हैं, जिसकी difficulty कम हो, for example, यह सारे keywords है, जिसमें सबसे कम difficulty, अगर हम देखें, तो मुझे इस keyword की मिली है, ठीक है, 24, 24 इसकी difficulty है, और like इसके में, इसको भी open करता हूँ, और इसके total जो वाली हो मैं, 260 है, अब यह keyword क्या है, बल्क टिक टॉक वीडियो डाउनलोड और without watermark, यह हमारा keyword है, जिसका competition सबसे कम नज़रा है, ठीक हो गया, तो हम, for example, इसको यह research करते हैं, दोबारा, इसको यह pick करते हैं, यह keyword आ गया हमारा, इसको हमने यहाँ put किया, और research किया, हमारे पास इसके results आ रहे हैं, क्योंकि इसके results आप देख रहे हैं, 272,72,000, मतलब बहुत कम हैं, तो यह keyword rankable है, हम for example, कोई keyword टिक टॉक वीडियो डाउनलोड रगनाते हैं, तो उसके keyword को target कर सकते हैं, तो इसका CPC अच्छा होगा, क्योंकि टूल्स की जो CPC अच्छे होते हैं, वो हमेशा अच्छे होते हैं, उन पे Google आपको अच्छा पेग करता हैं, तो यह एक idea है, आप यहां से different keyword research tools को use कर सकते हो, और data आपके पास smrash का आएगा, तो यह trick है, यह आप जो भी समझ लें, कि यहां से आप play कर सकते हो, और smrash को भी use कर सकते हो, और is free tool को भी, basically मकसद यह ही है, आपके साथ tools share करने का, आपने सारे tools use करने हैं one by one, यह नहीं है कि एक tool use करने है, यहां सब tools से आपको idea मिले का, next है keyword everywhere, अब यह keyword everywhere को थोड़ा सा आपको हम explain करता हूं, keyword everywhere एक extension है, जिसको आप use करते हो, और उसकी help से क्या like फाइदा आपको होता है कि आपकी जो Google Chrome है, उसके नीचे आपको सारा details, उसका data आजाता है keyword everywhere का, for example, यहां इसकी picture में बता हूँ, इससे आपको idea हो जाए, जब आप keyword, कोई भी keyword, Google में सर्च करते हैं, उसके नीचे बार आजाती है, और बार में बता देता है, volume कितने ह और हर website की authority है, वो सारे चीज़ें, authority, most के बेस पे जो authority उसके यह दियापी है, वो आपको बता देता है, वो सारे चीज़ें, और इसके लावा उसका trend बता देता है, उसके लावा difficulty यहां पर बता देता है, side पे, ठीक है, इस keyword की difficult लिकेती है, वो सारे लोग इस tool को use करते हैं लेकिन यह paid tool थोड़ा सा आपको free में मिले का लेकिन उसके बाद paid मिल जाता है, अब इसका alternative एक ओर tool है, जो आपके साथ मैंने like share करना है, I think इस पर मैंने add ने किया हूँ, मैं आपको वैसे idea देता हूँ, वो tool है जी, like for example, best SEO, best, नहीं, TikTok, TikTok video downloader, example के तोर पे हम इसी को research करते ह Google पे मैंने research किया, तो मेरे पास एक tool आया, powder by server, keyword server के नाम से, ठीक है, keyword server, अब इसने क्या मुझे बता दिया, total volume इसका कितना है, उसका CPC कितना है, मेरे सामने आ गया, और यहां suggestions में मुझे कुछ keywords आ रहे हैं, कि यह keywords और उनका volume भी साथ, तो यह keyword research के tool है, जब हम speedly काम कर र conditions मिल जाएंगे, तो हम mind में आएगा कि यार, यह word अच्छा है, इस पे competition काम हो सकता है, उसको copy करेंगे, smrx में डालेंगे, और दूसरे tools में डालेंगे, तो हमारा जो एक like होता है, research होती है, strong हो जाती है, keyword research tools का मक्सद ही होता है, कि आपकी जो research है, वो strong हो जाए, ठीक है, तो इस tool से हमें यह फायदा होता है, इस tool का नाम है keyword surfer, keyword surfer को मैं यहाँ पे add कर देता हूँ, keyword surfer, अब यह tool मैंने किसलिए आपके साथ share किया, क्योंकि keyword everywhere एक थोड़ा सा काम करता है, लेकिन उसके बाद वो paid हो जाता है, क्योंकि everywhere paid है, ठीक है, लेकिन उसका alternative keyword surfer मैंने Google Trends आ गया, ठीक है, यह most important tool है, आपने इसको समझना है, understand करना है, उसकी वज़ए यह है, कोई भी आप keyword research करते हो, example के तोर पे, for example, हम TikTok video downloader पे ही जाती है, इस keyword को उठाती है, यह keyword मैंने final कर लिया, ठीक है, लेकिन Google Trends Final तो मैंने कर लिया, लेकिन मुझे किस तरह आइडिया हो गया, कि आप वाकि इस पे, जो है, मैं काम करूँ तो मुझे फाइदा होगा, नहीं होगा, इस चीज़ का मुझे कैसे आइडिया होगा, तो हमेशा ही याद रखी गया, जब भी आप कोई keyword finalize करते हो, तो एक and उसका आगे down हो रहे है, अप हो रहे है, इस चीज़ का आइडिया नहीं है, example के तोर पे, mostly आप क्या करते हो, for example, इस keyword को remove करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ, happy new year images, ठीक है, ये keyword है, अब इसको मैं research करता हूँ, और यहां से पाकिस्तान है, इसको मैं change करके 12 month कर देता हू मैंने keyword research कर ली, मैंने सब कुछ कर लिया, और finalize हो गया, मैंने website बना ली, और मैं happy new year images पे काम कर रहा हूँ, लेकिन, उसमें मुझे traffic नहीं मेरी, मैं बहुत ही इसमें परशान हो गया हूँ, ये क्या reason है, तो जब मैं trend में जाता हूँ, Google trend में, चेक करता हूँ, यार इसकी searches तो होती, December और January में, और वो भी last days में होती है, उसके बाद उसकी searches नहीं होती, तो मतलब मेरी मेरी मेहनत करने का जो फाइदा था, वो जो इतनी struggle थी, इतनी investment थी, वो सारी waste होगी, बज़ा क्या, कि इसका तो trend है ही नहीं, क्योंकि आप इसको, अगर इस पे mouse hover करूं में, तो दुनिया में, ये just January और December में सार्च होता है, उसके लावर नहीं होता, मतलब, एक माँ, ये इसके searches होती है, और मैंने इस पे website बनाके, अप्रेल में, ये जून में, मैं बनाके बैड़ गया हूं कि, अब इस पे मेरे visitors आएंगे, लेकर नहीं आते, इसको क्या कहते हैं, बैस तो हर माँ देखें, आप इसके searches हो रहे हैं, कभी ये down हुआ है, पूरे साल में, बिल्कुल नहीं down हुआ, पूरा, पिछले 12 माइने में अगर आप इसका trend देखें, Google में लोगों ने इसको search किया है, worldwide, आप किसी भी country को ले लो, यहाँ पे, for example, मैं United States ले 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 लेता हूं, आप United States में देखें, अमेरिका में क्योंकि ज्यादे दर लोग काम करते हैं, उसका trend अच्छा है, इससी तरह आप अगर इंडिया में बैठे हुएं, इंडिया का काम, इंडिया में आप करना चाहरे हो, इंडिया में देखें, यहाँ से उपर चला गया था, ज्यादा हो गया या Google की वेब सर्च में करना है, यह शॉपिंग पे यह YouTube सर्च पे टार्गट है आपका, या तो YouTube की रिसर्च भी आप कर सकते हो, YouTube पे थोड़ से रिसर्च काम में, क्योंकि वीडियो डाउनलोडर है, तो TikTok वीडियो डाउनलोडर यूटूब पे लोग नहीं सर्च करते हैं, TikTok वीडियो डाउनलोडर कि सर्च करते हैं, गूगल पे सर्च करते हैं, लेकिन इसी की कंपैरिजन, हाउ टू मेक आईस क्रीम, अब यह मैंने सर्च किया, अब इसका ट्रेंड ज्यादा होगा, यह देखें आप, इसका ट्रेंड बहुत ज्यादा है, लेकिन उससे कंपैरिज में, हाउ टू मेक आईस्क्रीम के सर्च बहुत ज्यादा हुए हैं, और हो रहे हैं, कांटिन्यूसली बढ़ रहे हैं, कहां पे, यूट्यूब सर्च पे, अब इसी को मैं चेंज करता हूँ, वेब सर्च में, गूगल में, तो गूगल में दोनों के सर्च इस एकोल आ जाए तब, तोड़ा ये टाइम ले रहा है, I think, लेट मी चेक, क्या हो गया, लगता है, इसको वेब सर्च में मसले आ रहे हैं, इसको सेपरली चेक कर लेते हैं, इसको मैं यहां से रिमूव करता हूँ, तो आ गया है, अब आप देख लें, इसको कमेरेजन कर लें, अब ये गूगल में बता रहा है, दोनों के जो ट्रेंड्स हैं, तक्रीबन तक्रीबन एकोल हैं, मतलब दोनों को गूगल में सर्चिस हो रहे हैं, कर रहे हैं लोग, आइसक्रीम के ज्यादा है, लेकिन यह कि वीडियो जो टिक टॉक वीडियो डाउनलोड है, उसका भी किसी से कम न विए तो यह में ट्रेंडिंग में तो मुझे बता रहा है कि कि इंडिया में यह चीज अलनासर सार्च होगा है और इसरा चाल के पीबी KS VS SRH यह बहुत ज्यादर सर्च हो रही हैं तो यहां से आप ट्रेंड को भी अपनी उसमें क्या कहते हैं ब्लॉगिंग एपसेड में एड़ करके और ट्रेंड कैश कर सकते हैं ट्रैफिक आपको एद्दम बूस्ट मिलेगा इसके लिए वह आप यह देख लो के ईज से ट्रैड था वही उसको दोबारे चेक करते हैं आउटामेक आइस्क्रीम अब यहां से एक फाइदा आप ये भी है फोर एलबंबर ने यर मी यहां से लोकल बिजनिस पर काम कर सकते हो यह लोग यह पर नियर मीं गौब तार्गेट कर सकते हो प्लंबर नियर यह तरंग गाना आप पते हैं कि इस तरह के वर्ड है चिंदीगाड़ आ गया अर्याना आ गया तो यह अमेरिका के लिए भी आप यूज कर सकते हूं तो यह एक रिलेड़ेट क्यूरिस जो अभी टॉप पे सर्चीज हो रही है ठीक है तो आप यहां से आइडिया ले सकते हो तो गूगल ट्रे प्लैनर में ने अपने पास ओपन किया हुए इसको में टिक टॉक वीडियो डाउनलोडर आपको एक छोटी सी बात बता नहीं है लेकिन में चीज है टिक टॉक वीडियो टाउनलोडर इस पे हम क्लिक करते हैं जब भी गूगल का कीवर्ड प्लैनर जहां से तकरीबन सारे ट यह जो बिक एद्स नहीं आरहे होंगे आपके पास ऐसे सर्चिज नहीं आ रही होगी आप अपना कीवर्ड प्लैनर ओपन करें आपके पास यह सर्चिज नहीं आ रहे होंगे आपके पास क्या आईगा, आपको यह बताएगा एक लाग से 20 लाग, एक लाग से डेश, टीस लाग इस तरह की सर्चीज आरही होगी, क्यूं? प्यूंकि मैं इस जो काउंट है मेरा, इस काउंट मैं गूगल अड़्ड रन कर रहा हूँ तो जो जो बंदा Google Ads run कर रहा है या investment कर रहा है PPC run कर रहा है तो उसका जो keyword planner होगा वो different थोड़ा साथ है जो free में जन्होंने कभी Google Ads run नहीं किया अपने account में उनको फिर दूसरी तरह शो होती है तो वो exact नहीं शो होते हमें जो values शो होती है वो 100% accurate होती है और correct शो होती है ठीक है अब इसी keyword को में copy करता हूँ अपना कोई और like कोई और ID for example कोई और Gmail ID open करता हूँ उस पर हम देखते हैं हमें यह searches बताएगा या हमें कोई different बताएगा तो हमें clear हो जाएगा कि free में keyword planner जो होता है नॉर्मल सा उसका क्या फाइदा आजाएगा यहां देख लेंजिए आपके सामने आगा हम यहां से इसको थोड़ा नीचे भी नहीं हो रहा इसको हाइट करो लोग्स करो अब यहां पर आप देख लें आपके सामने जो टिक टॉक वीडियो डाउनलोडर आ गया है इसके जो सर्चेज उसने बताए हैं वो 1 million से 10 million बताए हैं लेकिन पहले वले मेरे account में उग बतारा था 18,000,000,000 कुछ इस तरह एक लाग 30,000 या 18,000,000 बतारा था क्यों उस account में Google Ads run कर रहा हूँ, वो मेरा account strong है, उसमें मैंने बड़ी investment की हुई है, उसमें मैंने PPC run की हुई है, that's why वहाँ पे जो accounts मुझे data बताएगा, वो accurate बताएगा as compared to free account. तो यह चीजें होती है, आप जब PPC run करते हो, तो अपनी जो Google Ads run करते हो, तो वो अपनी SEO के लिए run करो, या किसी भी मकसद के लिए run करो, लेकिन उसके साथ आपने यह भी देखना है, कि आपको वहाँ पे data accurate मिलेगा, free account में आपको accurate या ने Gmail ID बनागे आप चेकर होगे, उसमे अब नेक्स्ट हम टूल पर जाते हैं, Google Suggestions, Google Suggestions same as it is, जो आपको मैंने आरेडी बताया है, यह गूगली है basically, Google Suggestions basically Google हो दी है, ठीक है, for example, यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ, TikTok Video Downloader, अब यहाँ पर मुझे आगे suggestion में keywords आगी है, मैंने इन keywords की list बनानी है, और इन सब keywords को अप इसा ना feel हो कि मैंने जानबूच के आर्टिकल में adjust की है, लेकिन एक natural conversation हो रही है, जो एक article लिखा आ रहा है, उसके अंदर की adjust हो जाएगा, feel होगा कि यह चीज़ भी इधर add होनी थी, यह इसके बारे में मैं बता रहा हूँ, तो इन keywords को हमने copy करना है, copy करके हमने article writer को देना कि यही चीज़ें ऐसे adjust करनी है, आगे हम chat GPT से जब content create करवाएंगे, तो हम यह देखेंगे, सीखेंगे कि किस तरह हमने यह keywords इसमें add करने है one by one, अब इसके backend पे में यह star का button, जो sign है, add किया है मैंने, अब इस keyword के back side पे जो सर्चिस हो रही है, वो भी मुझे बता रहा है, म यह different keywords यहां से भी आपको मिल सकते हैं, और आगे suggestion से भी मिल सकते हैं, तो यह होती है Google suggestion की use करने का way, सारे tools का share करने का मकसद ही यह है कि हर tool में आप expert बन जाओ, ठीक है, अब next tool में हम जाते हैं, इसको हम search करते है answer the public, ठीक है, अब answer the public यह करता है basically, answer the public आप कोई भी TikTok वीडि order ही हम search करते हैं, इसको हम use कर देते हैं this time, और English हो जाएगा, अब इस पे हम YouTube भी search कर सकते हैं, बिंगो भी TikTok को भी और Amazon की, ठीक है, हमने use करने answer the public for Google, क्योंकि हम Google भी काम करना चाहरे है, answer the public को मैं simple words में आपको explain करूँ, जब भी आपने topical map बना रही हो, अपनी websites के content के use करने, यहां से आपको ideas मिल जाती है, what, why, where, और इस type के, ठीक है, for example, यहां पे नीचे में आता हूँ, तो यहां पे सबसे पहले TikTok video downloader के, यह suggestions आ रही है, TikTok video downloader for PC, ठीक है, TikTok video downloader for iPhone, for free, for Android, for Chrome, for HD, to MP3, TikTok video downloader to MP3, यह keyword मुझे अच्छा मिल गया, ठीक है, और इसके लावा TikTok video downloader to gallery, to gif, तो यह different keywords, यहां से मुझे ideas अच्छे-च्छे मिल रही है, इसके लिए हम three comparison, अभी comparison का आगे, ठीक है, पहले नमबर पे आपके पर सेक्शन आता है, वो आता है questions का, ठीक है, अब यहां पे एक ही question है, what is TikTok video downloader, what is TikTok video downloader, ठीक है, यह बट वाला keywords में आगे, एक ही आग adjust हो रहे हैं, for, without, जिस तरह यह हो गया है, without watermark, for, के, तो यह helping keywords जो इसके साथ adjust हो रहे हैं, वो proposition वले words, वो यहां पे आ जाते हैं, फिर यहां सामने option आ रहा है, comparison, यहां comparison पर देखते हैं, तो TikTok video downloader and save, TikTok video downloader with, और without watermark, तो यह versus वले keywords यहां पे आ रहे हैं, ठीक है, तो इस त TikTok video downloader, मेरा main keyword है, आगे app आगी, आगे APK आगी, API आगी, audio आगी, तो यहां से भी आपको keywords मिल जाते हैं, for example, इसका main मकसद था, वो मैं आपको बता दू, within no time, ठीक है, यहां पे आपको इसका volume भी बता रहे है, और CPC भी बता रहे है, और competition भी बता रहे है, ठीक है, लेकिन हम चाहिए, यह अभी prepared variant मांग रहे है, इसमें, like, login करते है, जिस्ट आपको इस answer पब्लिक का यह बताना है, कि इसमें हम questions सर्च कर सकते हैं, हमें questions मिल सकते हैं, skip करो right now, ice cream मैंने सर्च किया, अब मुझे ice cream से related questions चाहिए, जो मेरा main target था, अब यह gather कर रहे है, questions हो, इसको questions मिल ज share करने थी, अब इसने, जो main मकसद था मेरा, वो निकाल के दिया, यह देखें, are ice cream, कॉंस, यह, I think, gluten free, I think, so, इसने लिखा हुए, तो, I don't know, क्या लिखा हुए, इसने, can ice cream causes diarrhea, ठीक है, who ice cream sandwich, why ice cream is bad for you, देखें, कितने why की keywords, why, which, where, when, what, how, can, are, or will, यहां से आप अपनी topical authority बना सकते हो, यह तो, यहां से आपको कितने keywords मिल गए है, तो आपको blog का section यहां सी complete हो जाएगा, यह है answer the public reality में, जिसका आपको grip होनी चाहिए, आपने इसका use करना है, आगे आ जाता है moze, moze, बहुत कम लोग use करते हैं, और even main में, मैंने तो कभ keyword analysis करने को मिलते हैं, लेकिन कोई भी इसको, for example, यहां से मोज को अपना भी domain analysis करता हूँ, यह sign up मांग रहा है, यह थोड़ा long process हो जाएगा, let me check domain authority, यहां से free, free में चेक करके मुझे दे दे, यहां से, for example, मैंने keyword analysis की है, ठीक है, और मेरे पस कुछ website आ गई है, अब मैं कोई website यहां पर put करता हूँ, तो मुझे यहां पर यह बता देगा किसके domain authority क्या है, इसके link domain किती है, कितने backlinks है, ranking keywords कितने हैं, और spam score कितने हैं, ठीक है, तो यहां से मुझे वही चीज़ें मिल जाती हैं, जो SMRX या AHF से मिल जाती है, so, Moz को यूज करने का फायदा नहीं है, ठीक है, आपना भी यूज करो तो कोई issue नहीं, that's why मैं सेजस्ट नहीं करता कि इसको आपनी यूज करना है, आपके पास already इतने tools आ आगे है, keyword tool.io, ठीक है, यह keyword tool.io पे हम जाते हैं, यह भी बहुत अच्छा tool है, like मेरे फेवरेट tools में से एक है, इसलिए कि इसने हर category को different कर दिया, for example, यहाँ पे मैं TikTok video downloader करता हूँ, ठीक है, downloader करता हूँ, यहाँ पे आप YouTube की research कर सकते हो, Bing को भी, Amazon को भी, किसी को भी use इसमें से कर सकते हो, तो यह बड़ी अच्छी चीज है, कि आपने किसका analysis करना है, किसकी research करनी है, same, वही tools है, उसी तरह वर्क करता है, जिस तरह बागी करते हैं, लेकिन लोग इसको भी use करते हैं क्योंकि आपने जब तेजी से काम करने हैं, आपने सारे tools यूज करने हैं, यहाँ बे मुझे suggestion दे रहा है, MP4, HD, और shortcut यह, अब यह tools वही चीज़ बता रहे हैं, जो मैंने free में आपको पहले बता चुका हूँ, Google suggestion के through, कि Google suggestion से भी ideas नकाल सकते हूँ, और smrash से, और href से and a lot of tools ठीक है, तो बहुत सारे tools हैं, वहाँ से आप idea ले सकते हैं, लेकिन आप YouTube के मकसद के लिए इसको use कर सकते हूँ, अगर आप YouTube पे काम कर रहे हो, तो YouTube के लिए बहुत best है, क्योंकि YouTube के लिए भी आपको अच्छे keywords नकाल के देदेगा, for example, यह देखें, टिक टॉक, वीडियो अंगारना डाउनलोड, श्याम, मलायम, यह इंडिया की language है, उसमें सर्चीज हो रहे हैं, तो यह इंडिया की language में सर्चीज हो रहे हैं, यह मैं पाकिस्तान में बैठा हूँ, मुझे कैसे पता चलेगा, तो इस keyword ने मेरी help कर दी, तो यह keyword इस मकसद के लिए, अब देखें, टिक टॉक वीडियो डाउनलोड का तरीका, या टिक टॉक वीडियो डाउनलोड कैसे करें, 2023, यह अब उर्दुके की words है, आपके सामने आ गए हैं, तो tools, इस तरह जब हम तेजी से research करते हैं, तो tools हमारी इस तरह help करते हैं, मदद करते हैं, तो यह भी बहुत अच्छा tool है, research करने के लिए, जल्दी-जल्दी आप इसको भी help, use कर सकते हैं, अपने काम के लिए, also ask, इस पर जाते हैं, यह भी, I think, आपको मैंने पहले share किया होगा, also ask, ठीक है जी, also ask, भी, again मैं दुबारा से कर लेता हूँ, टिक टॉक, डाउनलोडर, यह भी answer to public की copy है, या उसी की तरह वर्क करता है, या उसी की तरह का design है, ठीक है, अब इसमें होता क्या है, कि आप अपना main tool, main keyword add करते हो, और आपको यहां पे suggestions में बता देते हैं, कि यह, यह keywords है, जो के questions related है, ठीक है, यह आपको इसने topical map बना के दे दिया एक तरह का, कि आपका time save हो गया, ठीक है, टिक टॉक डाउनलोडर main homepage पे आजाएगा हमारा, ठीक है, ठीक है, उसके बाद आजाएगा what is the best TikTok downloader, यह हमारा एक page बन जाएगा, इस TikTok downloader legal, उसके बारे में हम detail में बता सकते हैं, और TikTok downloader removes water mask, या water warm remove करता है नहीं करता, तो यह हमारे चार pages आजाएगे, और चार pages के बाद हम यह post बना सकते हैं अपनी website की, यह सारे copy paste करें वे one by one, और इनकी हम post बना सकते हैं, तो हुई ना मज़े की चीज, तो यह भी one of my favorite है, इसको आप use करो तो बड़े अच्छे तरीके से आप topical map बना सकते हो, semantic SEO को use कर सकते इस tool की मदद से, और अपनी website करवा सकते हो, Google की rules and regulations की base पे, इसके बाद last वे जो tools आता है, वो basically आता है, Ubersuggest, ठीक है, Ubersuggest, Nail Patel का tool है, वो जो हमारे गंजे बाई हैं, उनका यह tool है, और यह भी अच्छा tool है, TikTok, Video Downloader, लेकिन बात वही है, एक tool करो, दस tool करो, mostly जो details share करते ह हैं, same करते हैं, तो, at the end, इस video के end पर मैं बताता हूँ, आपने use कौन से करने है, in future, या कौन कौन से best हैं, जो मेरे experience के मताविक अच्छे हैं, और working में हैं, अब उबर से रिजिस्ट में आए, यहां पे आपको सारी चीज़ें मिल जाती है, keyword difficulty, volume, paid difficulty, अब यह paid difficulty क्या होती है एक होती है, SEO difficulty, एक होती है, pay difficulty, volume तो आपको पता है, SEO difficulty वो होती है, कि आपने Google में website बना के rank रहानी है, SEO की difficulty कितना competition, hard है नहीं है, वो चीज़ें आपको बता देता है, लेकिन pay difficulty क्या होती है, pay difficulty यह होती है, कि आपने इस keyword पे Google Ads run करनी है, तो क्या Google Ads को यह और भी run कर रहा है एक बंदा कर रहा है, 10 बंदे कर रहे हैं, 100 बंदे कर रहे हैं, कितने कर रहे हैं, अगर एक बंदा भी नहीं कर रहा है, तो इसकी difficulty काम होगी, easy है, मतलब आप Google Ads run करोगे, तो आपका ad top पे शोगा, लेकिन अगर इसकी pay difficulty, 50 होती, 60 होती, 70 होती, that means, कि इस पे आप ad run करोगे, तो आपका top पे नहीं आएगा, क्योंकि competition बहुत है, इसकी example, आप insurance का keyword put करके देख सकती हो, उस पर फिर ये difficulty ज्यादा हो जाएगी, फिर ये आगया था CPC, कि पर click आपको कितना मिलेगा, लेकिन ये average होता है, हमेशन याद रखिए का जो CPC आपको बताया है, जैसे tools पे, व ये चीज़ें आप नहीं देखने हैं, नीचे आपको suggestion में मिल जाएगे, और ideas, ये ideas आपको suggestion से भी मिल रहे थे, Google Trend से भी मिलते हैं, तो यहां से भी आप देख सकते हो, यहां से आप top 10 websites को भी analysis कर सकते हो, ठीक है, at the end, जितने tools हमने review की हैं, अब एक ही बात है, जो मैंने आ HRF, ठीक है, ये दोनों आपने must, इस पे अपनी grip होनी चाहिए, उसके बाद आपका Google Trend और Google Keyword Planner और ये तीनों, और answer the public, या पर इसको also ask कर देंगे, अब ये जो tools है, HRF, SMR, Google Trends, Google Trends, Google Keyword Planner, Google Suggestion, ये तो Google के अपने tool होगे, इनको तो आपने 100% इस पे grip होनी चाहिए, यहा क्यों बता रहा हूँ आपको, कि ये लाजमी करने हैं आपने, उसकी reason ये है, कि AHREP और SMRT वाइट टूल्स हैं, ऐसे हैं, कि जो के competitor analysis बड़र detail में आपको बताते हैं, for example, ये मेरे पास अभी like paid है, free है, आगे आने वीडियो में हम paid के through हम ये सारा काम करेंगे, ठीक है, अब इसके आपको ये analysis में बता रहा हूँ कि ये website है, और मेंने keyword put किया, और मेरे पास ये top 10 websites आगी है, अब इनका pay score के है, referring domain किते backlink से नहीं बनाई हूए है, कितनी इनकी authority है, कितनी इनकी traffic ले रहे हैं, ये सब, ये top 10, ये मुझे मिलता कहां पी है, AHREP में और SMRT में, that's why, SAMRT और AHREP top priority है, इन future आने वीडियो में, AHREP तो paid है, बड़ा expensive है, लेकिन SAMRT हम use करेंगे, क्योंकि हमने detail keyword research करनी है, niche research करनी है, तो वो SAMRT के through करेंगे, और इसके लावा हम Google की tool यूज़ करेंगे, लेकिन ये है कि हम्यारी जो niche research की बड़ी detail videos आ रही है, ये 15 methods है, niche research की, वो आ अच्छा काम ये कर सकोगी, तो ये थी बिसके लिए कि आज की वीडियो की keywords को आपका review करो, understand करो, समझो, ताकि कोई BASU का interview होता है, कि ये आप job करने जाते हो, तो कमसकम आपको पता होना चाहिए, कि keywords के जो tools है, keyword research के वो कौन-कौन से है, और कौन-कौन से use करने चाहिए, क आप blogging का रहे थी और fail हो चुके हो, तो comment में अपना status है, वो लाजमी मेरे साथ share करें, कि आप किस status पर बैठे हो है, कि step पर बैठे हो है, कि blogging करने का सोच रहे हैं, या blogging कर रहे हैं, या आप fail हो चुके हैं, चोड़ती हैं, ताकि मैं आपको उस रसाब से आगे guide करूँ, आज के लिए इतना काफी था, thank you so much.